अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात Zulekhaskitchen से। तो चलिए आज हम बनाते हैं चिकन अंगारा ग्रेवी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिश बनाते हैं आज। चलिए, यह है एक किलो तक की धोई हुई नितारी हुई चिकन। अब इसमें डाल दीजिए सवा चार सौ ग्राम टमाटर पीसे हुए। अच्छा, यहाँ आपने एकदम लाल लीजिएगा, उससे कलर बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा। मेरे पास नहीं थे तो मैंने नॉर्मल जो रखे हुए थे वही इस्तेमाल कर लिए हैं, बट आप लाल डालिएगा। इसमें 400 ग्राम दही मिक्स करके डाल दीजिए, 400 ग्राम होनी चाहिए। और दो छोटे चाय के चम्मच हाथों की मदद से क्रश कर कर सूखी मेथी, कसूरी मेथी को डाल दीजिए। डेढ़ छोटा चाय का चम्मच नमक डाल दीजिए या नमक स्वाद अनुसार डालिएगा। तीन छोटे चाय के चम्मच मैं कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ, अगर आपके पास स्पाइसी वाला हो तो कम डालिएगा। दो टेबलस्पून धनिया पाउडर डाल दीजिए, दो टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और एक छोटे चाय का चम्मच भुना और पिसा हुआ ज़ीरा पाउडर, आधा छोटे चाय का चम्मच पेपर यानी कि काली मिर्चों का पाउडर, थ्री फोर्थ छोटे चाय का चम्मच गरम मसाला पाउडर। ये फ्रेशली मैंने चार मीडियम साइज़ की प्याज का बिरिस्ता बना लिया है अभी ही, और इसे मैं थोड़ा सा मिक्सर जार के अंदर पीस कर इसमें डाल देती हूँ। ऐसे ये सारी डाल दीजिए। बहुत अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स कर लीजिए और इसे ढक कर एक घंटे के लिए फ्रिज में रख दीजिए। आप चाहें तो एक घंटा, दो घंटा या रात भर भी फ्रिज के अंदर ढक कर रख सकते हैं। जितना समय आपके पास हो उतने समय के लिए मैरिनेट करने रहने दीजिए। मैरिनेट होके एक घंटा हो गया है। अच्छा, ये पतीली के अंदर ही है ना, मैंने प्याज का बिरिस्ता बनाया था। थोड़ी देर के बाद ये जो तेल है ना, मैंने इसमें से ज़्यादा तेल था वो निकाल लिया, जितना मुझे चाहिए मैंने उतना रखा है। आप भी अपने हिसाब से तेल डालिएगा। अब इसमें डाल दीजिए दो तेज पत्ते, एक डांडी दालचीनी की, दो तीन हरी इलायची और आधा छोटा चाय का चम्मच साबुत ज़ीरा। इसे डालकर बहुत अच्छे से तड़तड़ा जाने दीजिए। जब गरम मसाले तड़तड़ा जाएं तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर जो हमने मैरिनेट करी हुई पूरी जो चिकन और मसाले हैं ये सारे डाल दीजिए। सारा मसाला डाल दीजिएगा पतीली में से निकाल कर, कुछ भी रहना नहीं चाहिए और कोई भी चीज़ वेस्ट ना हो ना हमारी। चलिए अब ये डालकर बहुत अच्छे से इसे मिक्स कर लीजिए और मैं फास्ट आंच पर इसे तकरीबन तीन चार मिनट तक बार बार चलाते हुए पका लेती हूँ। अब आप चाहें तो मीडियम आंच कर सकते हैं, बट मैं फास्ट आंच पर ये जो कच्चापन है मसाले का थोड़ा सा भून लेती हूँ ना, तो तीन चार मिनट में तो आराम से जो कच्चापन है मसाले का हट जाएगा। जब तीन चार मिनट हो जाए तो इसको कर दीजिए चूल्हा स्लो आंच और इसे ढक कर पंद्रह बीस मिनट तक पकने दीजिए, या तब तक पकाएं जब तक आपकी चिकन नहीं गल जाती।
जब आप 20 मिनट के लिए रख रहे हो ना तो बीच में दो तीन बार इसे खोल कर सिर्फ चला लीजिएगा कि ऐसा ना हो कि मसाला नीचे चिटक जाए ना। चलिए मैंने भी एक बार चलाया है यहाँ पर, 10 मिनट ही हुई है तो मैंने थोड़ा सा फूड कलर डाला है क्योंकि जैसे आपने देखा मेरे टमाटर लाल नहीं थे, आपके लाल हो तो ये स्किप कर सकते हैं आप स्टेप। चलिए टोटल 20 मिनट हो गई है, मैं चूल्हा कर देती हूँ बंद और आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया सी मज़ेदार सी ग्रेवी लग रही है हमारी, माशाल्लाह खूबसूरत सी। तो एक लास्ट स्टेप बाकी आप साइड पर देख सकते हैं, कोयले को मैंने जलाने रखा है, उसका टांडा देंगे हम, बट उससे पहले दो टेबलस्पून भरकर मक्खन यानी कि मस्का बटर डाल दीजिए और खूब सारी बारीक कटी हुई कोथमीर डाल दीजिए, हरा धनिया, और इसे एक बार चला लीजिए। अब एक छोटी सी कटोरी स्टील की बीच में रख दीजिए यहाँ पर, गरम करा हुआ कोयला डाल दीजिए इसके ऊपर और एक छोटा चाय का चम्मच तेल, घी या मक्खन डाल दीजिए और क्विकली उसे ढाक दीजिए। डालने के बाद क्विकली ढाक दीजिएगा और उसे पाँच दस मिनट ऐसे ही रहने दीजिए, तो धुएंदार बनेगा हमारा अंगारा, तो मज़ा आएगा। तो चलिए पाँच मिनट के बाद मैं इसे निकाल कर साइड पर रख देती हूँ कोयले को और ये बन गया हमारा बढ़िया सा मज़ेदार सा delicious chicken angara gravy ready है सर्व करने के लिए। आप रोटी, पराठा, फुल्का, बटर नान किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। वैसे इनमें से कुछ की रेसिपी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है।
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर आज की रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक। और फिर हाँ, जल्द से जल्द हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।